हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे channel Factified Studies and quiz में। मेरा नाम है अमन और आज हम बात करने वाले हैं 25 ऐसे mcqs के बारे में जो नदियों पर बेस्ड है। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी का उद्गम भारत में तथा भारत में ही विलीन हो जाती है? इसके ऑप्शन हम देख लेते हैं, ब्रह्मपुत्र, सिंधु, सतलुज और चंबल। तो गाइस आप जानते हैं ब्रह्मपुत्र का ब्रह्मपुत्र नदी का, सतलुज नदी का और सिंधु नदी का तीनों का उद्गम एक ही जगह से होता है। कहाँ से? मानसरोवर झील से। और चंबल का उद्गम की हम बात करें, चंबल का उद्गम मध्य प्रदेश के महू की जानापाव की पहाड़ी से होता है तथा ये बाद में यमुना में जाके मिल जाती है। तो इसका सही आंसर होगा चंबल। दूसरे क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, अलकनंदा तथा भागीरथी के संगम को क्या कहा जाता है? तो गाइस अलकनंदा और भागीरथी के संगम को देवप्रयाग कहा जाता है। बात करें रुद्रप्रयाग की तो रुद्रप्रयाग मंदाकिनी और अलकनंदा के संगम को कहा जाता है। इसे क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो गाइस भारत की सबसे लंबी नदी की बात करें तो भारत की सबसे लंबी नदी है गंगा। वैसे ओवरऑल देखा जाए तो ब्रह्मपुत्र चारों ऑप्शन में सबसे बड़ी नदी है, लेकिन भारत में प्रवाहित होने वाली सबसे बड़ी नहीं नदी नहीं है। और नर्मदा की बात करें तो मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नदी है। गोदावरी की बात करें तो दक्षिण भारत की या प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है। तो इसका सही आंसर होगा गंगा। और गंगा की लंबाई की बात करें तो हम 25-25 किलोमीटर है ओवरऑल। अयोध्या किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो इस अयोध्या जो है सरयू नदी के किनारे बसा हुआ है, जिसे हम घग्गर नदी या कर्णाली नदी भी कहते हैं। अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, गंगा की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? तो इस यमुना गंगा की सबसे लंबी सहायक नदी है, इसकी लंबाई 1350 किलोमीटर है। बाकी की बात करें तो ये गंडक, सोन और घाघर भी गंगा की ही सहायक नदी है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। कौन सा नर्मदा का उद्गम स्थल है? तो इस कौन सा नर्मदा का उद्गम स्थल है ये बहुत से लोग जानते होंगे, जैसा कि जानापाव है तो चंबल का उद्गम स्थल है, तो अमरकंटक इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पांच नदियों का प्रदेश कहा जाता है? तो इस पांच नदियों का प्रदेश पंजाब को कहा जाता है। बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो गाइस कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। इसे इसलिए ऐसा कहा जाता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मार्ग परिवर्तित करती है और बहुत सारी जगह बाढ़ का कारण बनती है बिहार में, तो इसलिए बिहार का शोक कहा जाता है। इसी तरह दामोदर नदी को पश्चिम बंगाल का शोक कहा जाता है क्योंकि वो भी यहाँ बाढ़ के कारण। गाइस अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती है? तो गाइस महानदी, गोदावरी, कृष्णा तीनों नदियाँ डेल्टा बनाती हैं, जबकि ताप्ती नदी डेल्टा नहीं बनाती है। तो गाइस मैं आप लोगों को इसके बारे में एक चीज़ बता दूं कि जो जो नदियाँ अरब सागर में गिरती हैं वो एस्चुरी का निर्माण करती हैं, जैसे ताप्ती और गंगा। और जो जो नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं वो डेल्टा का निर्माण करती है, जैसे महानदी, गोदावरी, कृष्णा और अपनी गंगा नदी। बात करते हैं विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा किस नदी के मुहाने पर स्थित है? तो गाइस विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा गंगा और ब्रह्मपुत्र के मुहाने पर स्थित है। बहुत सारे लोग जानते होंगे सुंदरबन डेल्टा, नाम आप लोग नोट कर लीजिएगा अगर आपको नहीं याद है तो। कावेरी नदी जल विवाद किन किन राज्यों के बीच है? तो सर कावेरी नदी जल विवाद है जो तमिलनाडु तथा कर्नाटक राज्यों के बीच है। कृष्णा की सहायक नदी नहीं है। तो गाइस तुंगभद्रा, मालप्रभा और घटप्रभा तीनों कृष्णा की सहायक नदी है।
अमरावती जो है कृष्णा की सहायक नदी नहीं है। यरलुंग जंगबो नदी को भारत में किस नाम से जाना जाता है? तो गाइस यरलुंग जंगबो जंगबो नदी को हम भारत में ब्रह्मपुत्र के नाम से जानते हैं। इसे तिब्बत में यरलुंग जंगबो कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी नदी तिब्बत से नहीं निकलती है? तो गाइस आप लोग अच्छे से जानते हैं, ऑप्शन देख के आप लोगों को पता चल जाएगा। सिंधु नदी, सतलुज नदी और ब्रह्मपुत्र नदी तीनों तिब्बत में मानसरोवर झील से निकलती है, जबकि घाघर नदी जो है मैं मापचा चुंग हिमनद नेपाल से निकलती है। तो ये लोग आप लोग नोट कर लीजिएगा जो जो मैं बोलते जा रहा हूँ। भारत एवं पाकिस्तान के मध्य सिंधु जल संधि कब हुई थी? तो गाइस भारत एवं पाकिस्तान के बीच सिंधु जल संधि 1960 में हुई थी। अगला क्वेश्चन, वृद्ध गंगा किस नदी को कहा जाता है? तो गाइस वृद्ध गंगा गोदावरी नदी को कहा जाता है। ये दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी है, जैसा कि मैं आप लोगों को पहले बता चुका हूँ। इसकी लंबाई 1450 किलोमीटर है, चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। तो सॉरी करेक्शन कर लीजिएगा, चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी लंबाई है। बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? जैसा कि मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूँ, बंगाल का शोक दामोदर नदी को कहा जाता है। कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। एक बार और रिवीजन कर लेते हैं। कृष्णा नदी का उद्गम स्थल है, तो गाइस कृष्णा नदी का उद्गम स्थल महाबलेश्वर है। और त्र्यंबकेश्वर मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि ये गोदावरी नदी का उद्गम स्थल है। जानापाव चंबल नदी का उद्गम स्थल है। कावेरी नदी का उद्गम किस स्थान से होता है? तो गाइस कावेरी नदी का उद्गम कर्नाटक के कुर्ग जिले की ब्रह्मगिरी पहाड़ी से होता है। ये अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप मांजुली किस नदी पर स्थित है? तो गाइस ये ब्रह्मपुत्र नदी पर स्थित है, जो कि असम में है मांजुली, और जिसे सर्बानंद सोनोवाल की सरकार ने अभी कुछ समय पहले जिले का दर्जा दिया है। कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है? तो गाइस भ्रंश घाटी से होकर बहती है नर्मदा नदी। और भ्रंश घाटी किसे कहते हैं तो मैं आपको बता दूं, जिनके दोनों साइड का हिस्सा उठा हुआ रहता है तथा एक ढलान से नदी बहती है, उसे भ्रंश घाटी कहते हैं। कौन सी नदी भूमिबधित है? तो गाइस लूनी नदी जो है वो भूमिबधित है, ये राजस्थान में बहती है। ये अरावली पर्वत से निकलती है तथा राजस्थान के थार मरुस्थल में कहीं पर लुप्त हो जाती है, ना किसी समुद्र में गिरती है, इसलिए इसे भूमिबधित नदी कहा जाता है। किस नदी को दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है? तो गाइस दक्षिण भारत की गंगा यहाँ पर कावेरी नदी को कहा जाता है। ऐसा इसे इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये एक ऐसी नदी है जिसमें वर्ष भर पानी रहता है, इसलिए इसे दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है। हैदराबाद किस नदी के तट पर स्थित है? गाइस हैदराबाद जो है वो मूसी नदी के तट पर स्थित है। चलिए इसी के साथ हमारे mcqs खत्म होते हैं। गाइस जो जो मैंने आपको बोला वो वो सब नोट कर लीजिएगा, एग्जाम के पर्पज़ से इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो चलिए, अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं आगे भी और भी ऐसे वीडियो बना सकूं। धन्यवाद।